गौवद की गैंगेश्टर एक्ट के आरूपी की संपत्ती जब्थ 26 लाग की संपत्ती पर जब्ती करण की कारवाई अलिगर की थाना चर्रा इलाके के धनसारी निवासी अभियुक्त बबलू उर्फ बबुवा के खेत पर आज पुलिस और प्रशासनिक टीम ने जेसी भी चला कर खेत को अपने कबजे मिले लिया लगभग साड़ी चार बीगा जमीन को प्रशासन ने जब्थ किया है इसके कीमत लगभग 26 लाग बताई जा रही है अभियुक्त बबलू उर्फ बबुआ लंबे समय से गोकशी करता हुआ आ रहा था जिसके तहथ अभियुक्त पर गैंगेश्टर की कारवाई सुनिश्चित हुई है गेंगेश्टर की कारवाई सुनशित होने के दोरान ही अवाय दूरूप से कठा की गई जमीन को प्रशासन ने चुनित कर जबती करण की कारवाई की है संपत्ति कुर्क करने की कारवाई करते हुए ढोल नगाडा बजाने के साथ माईक पर इलाके में एलान किया गया इसके बाद खेत पर सरकारी जमीन होने का बोट लगा दिया गया इस कारवाई में दो डियस्पी तहसिलदार इलाका पुलिस की टीम मुझूद रही शर्रा डियस्पी देवी गुलाम ने बताया कि जिलादिकारी के निर्देश पर गोवद के अभियुक्ति गंगेश्टर एक्ट के तहाथ संपत्ति कुर्क की गई है जिसमें साड़े चार बीगा संपत्ति कुर्क की गई है जो 26 लाक रुपे की बताय जा रही है अत्रवली तहसिलदार उशा सिंग ने बताया कि गंगेश्टर एक्ट के तहाथ आरोपी बबलू उर्फ बबुआ के संपत्ति को कुर्क किया गया है अभ्यूक्त के साड़े चार बीगा खेत पर मशीन चला कर जमीन को अपने कबजे में लिया गया है और जमीन पर सरकारी भूमी होने का बोर्ड भी लगा दिया गया है यह गैंग्स्टर एक्ट के तहट यह बबलू उर्फ पहुआ है गोवद के अभ्यूक्त इनके जो संपत्तियां थी इसको गैंग्स्टर एक्ट के तहट कुर्कर जब्त कर दिया गया है लगभग यह साड़े चार बीगा के करीब है जमीन और इसकी कीमत जो आकी गई है वो करीब 26 लाग के आसपास है सियाई विंडियनूस की सभी खबरों को देखने के लिए लाल रंग की बटन को दबातर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें घंटी जरूर दबाएं ताकि हमारी सभी खबरों के नोटिफिकेशन्स आप तक पहुंचते रहें